आप में से बहुत से लोगों ने कही ना कही ये पढ़ा होगा कि कुस्ट रोग साध्य है मतलब ये कि कुस्ट रोग यानि कोड की बिमारी का इलाज मुम्किन है भारा सरकार पिछले कई दशक से इस बिमारी से देश को निजाद दिलाने के लिए काम कर रही है हलाकि आज भी दुनिया के आधी से ज़्यादा नए कुस्ट रोगी भारत में ही होते हैं कोड की बिमारी बहुत बुरी मानि जाती रही है सदियों से इसके शिकार लोगों को समा से अलग थलग करने का चलन रहा है पहले तो कोड के शिकार लोगों को एकदम अलग ही रखा जाता था बाद में उनके लिए कुस्ट रोगी आश्रम बनने लगे आज भी देश में कई कुस्ट रोगी आश्रम चलते हैं सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बहुत से पशीम देशों में भी कोड के मरीजों के साथ ऐसा ही सुलूप किया जाता था यूरॉपी देश ग्रिस या युनान में तो एक जजीरा ही कोड के मरीजों के लिए अलग कर दिया गया था इस जजीरे का नाम है स्पीना लॉंगा ये युनान के सबसे बड़े दूइब क्रीट के पास इस्थित है स्पीना लॉंगा का कुल इलाका 8.5 हेक्टियर का है ये भुभाग गे सागर में मिरा बैलो की खाड़ी के मुहाने पर इस्थित है आज के तारिख में स्पीना लॉंगा दूइब पर कोई भी नहीं रहता बहुत कम लोग ही महां आते जाते हैं ये दूइब क्रीट के गाउं प्लाका से थोड़ी ही दूरी परिस्थित है मगर उसमें बहुत कम लोगों की दिल्चस्पी है किसे जमाने में स्पीना लॉंगा दूइब एक बड़ा फौजी अड़ा हुआ करता था पहले वैनिस के राजा ने यहां पर सैनिक अड़ा बनाया था बाद में तुर्की के ओटोमान समराजे ने यहां पर किले बंदी करके रखी थी 1904 में क्रीट के निवासियों ने तुर्कों को अपने देश से खदेड़ दिया इसके बाद स्पीना लॉंगा को कोड के मरीजों का अड़ा बना दिया गया एक वक्त में इस दूइब पर 400 के करीब कोड के मरीज रहा करते थे क्रीट और युनान के दूसरे हिस्से से कुष्ट रोग्यों को यहां लाका रखा जाता था उनके पहचान खत्म कर दी जाती थी, उनकी संपत यहां छील ली जाती थी स्पीना लॉंगा दूइब पर कुष्ट के मरीजों के इलाज का भी कोई इंतजाम नहीं था एक डॉक्टर यहां तैनात किया गया था, मगर वो भी तब आता था जब जज़ीरे के किसी बाशिंदे को दूसरी बिमारी हो जाती थी जब यहां के कोड के मरीज चले गए, तो स्पीना लॉंगा दूइब विरान हो गया, कोई यहां झाकनी भी नहीं आता था इस जज़ीरे पर जाएं तो सन्नाटे का शोर आपके कान फार्टा सा मालूम होता है, पुरानी इमारतों के खंडर मिलते हैं कोडियों के लिए बनाए गए बाजार के सबूत है, एक अब्रिस्तान है, एक भट्टी भी यहां थी, जहां कोडियों के कपड़े जलाय जाते थे 2013 में इन सभी हड्यों को इखटा करके एक बड़ी सी कब्र बनवाई गई कुष्ट रोग्यों की कॉलोने खत्म होने के बाद से, आज कई साल बाद भी इस पीना लॉंग दूइप दिरान पड़ा है, मगर यह अपने आप में इनसान के तिहास को शर्मसार करने वाला पन्ना छुपाय हुए है NMF News की रिपोर्ट